तो अगर आपको ये प्रॉब्लम है कि लड़की आपको bhaw nehi deti hai, उनके पीछे आप जितना जाते हो वो बहुत ज़्यादा भाव खा जाती है, मतलब आपको बिल्कुल भी रद्दी के भाव नहीं पूछती है, तो आपको ना तीन आदत छोड़ना पड़ेगा। आज मैं आपको वही तीन आदत बताऊंगी जो अगर आप अभी छोड़ दोगे ना तो लड़की आपको बहुत ज़्यादा जमकर भाव देगी। और ये तीन आदत कोई अच्छी आदत भी नहीं है, ऐसा नहीं कि इसको छोड़ने के लिए आपको बहुत दुख होगा कि अरे मैडम तो अच्छी आदत छोड़ने के लिए बोल रहे हैं। ये तीन आदत बुरी आदत ही है, तो इसको ज़रा सा छोड़ दीजिए। इससे क्या होगा, लड़की आपको जमकर भाव भी देगी, लड़की आपको रेस्पेक्ट करेगी, लड़की आपको पसंद करेगी, तो इसमें आपका ही फ़ायदा है ये वाला अगर आदत है आप छोड़ते हो तो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, जल्दी से जान लेते हैं कि कौन तीन सा आदत है जिसको छोड़ने पर लड़की आपको बहुत ज़्यादा भाव देगी। तो पहली जो पॉइंट है दोस्तों, पहली जो आदत है यह है दोस्तों लड़की के पीछे पड़ने वाला आदत। अब देखिए, किसी भी लड़की को आप पसंद कर रहे हो इसमें कोई गलती नहीं है, आप उनको प्रपोज़ करोगे, आप उनके साथ दोस्ती करोगे, बातें करोगे, इसमें भी कोई बुराई नहीं है। लेकिन बुराई तो तब शुरू होती है जब आप हाथ धो के उनके पीछे पड़ जाते हो। मतलब हर टाइम अगर नंबर मिल जाए तो बस हर टाइम फ़ोन पे फ़ोन करते रहते हो, मैसेज पे मैसेज करते रहते हो, नंबर ना मिले तो एकदम हाथ धो के पीछे पड़ जाते हो कि प्लीज़ मुझे नंबर दे दो, नंबर दे दो, उनको फॉलो करते हो, उनको पीछा करते हो, उनके घर ढूंढते हो। तो इस तरह का जो आप हरकत करते हो ना, ये ऑब्वियसली बुरी हरकत है, बुरी आदत है और इससे लड़कियां इरिटेटेड हो जाती है। अब जो लड़की इरिटेटेड हो रही है आपसे, वो क्या आपको खाक भाव देगी? तो इसको समझो, आपको लड़की के जो पीछे पड़ने वाला आदत है ना, इसको सुधारना ही पड़ेगा, इसको छोड़ना ही पड़ेगा, फिर ही लड़की आपको ज़रूर भाव देगी, रेस्पेक्ट देगी, ठीक है। तो दूसरे पॉइंट पे आते हैं। उससे पहले दोस्तों आप वीडियो को लाइक नहीं करते हो, आपको वीडियो पसंद आता है, मुझे पता है आपका दिल भी बहुत बड़ा है, तो लाइक ज़रा कर दिया करो, मुझे भी बहुत अच्छा लगता है आप लोगों के लाइक देख के। दोस्तों दूसरे पॉइंट में आते हैं। दूसरी जो पॉइंट है दोस्तों ये है, कुछ लड़कों के आदत होते हैं वो लड़कियों की तरह बिहेव करते हैं। आप ऐसे तो बहुत लड़कियों को देखे होंगे जो लड़कों की तरह बिहेव करते हैं, लड़कों की तरह चलते हैं, बोलते हैं, उनको कॉपी करते हैं, तो उनको लड़के ज़्यादा नहीं पसंद करते हैं। लड़के ज़्यादातर कोमल स्वभाव के लड़की को ही पसंद करते हैं जिनका स्वभाव लड़कियों की तरह। सेम वे में अगर आप एक लड़का हो और आपकी हरकतें सब कुछ लड़कियों जैसी है तो लड़की आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं करेगी। अब लड़कियों जैसे आदत का क्या मतलब है? लड़कियों जैसे आदत का मतलब है आप शर्माते हो, मतलब लड़की के साथ बात करते टाइम आप शर्मा जाते हो, आप घबराते हो कि भला क्या बात करें। तो ये जो शर्माना, घबराना, ये सब मैक्सिमम लड़कियों की आदत है। तो अगर आप ये सारे आदत यूज़ करोगे तो लड़की आपको पसंद नहीं करेगी।
आपको क्या है ना, मर्दों जैसा बिहेव करना चाहिए। आपको बात करते टाइम डरना नहीं चाहिए। आप तो कोई चोरी नहीं कर रहे हो ना, लड़कियों के साथ बात ही कर रहे हो, तो इसमें डरना क्या। कुछ दिन पहले मेरे पास एक कॉल आया था कॉल मी फोर से कि मैडम आ, मुझे ना लड़कियों से बात करने में डर लगता है। तो ये अजीब बात हो गई ना, आप क्या चोरी कर रहे हो, आप क्या चोर हो और लड़की क्या पुलिस वाले हैं जो आप उनसे बात करने के टाइम डरोगे। तो ये सारे जो थॉट है ना, ये थॉट नहीं कचरा है, इसको आप दिमाग से हटाओ। लड़की के साथ एज ए जेन्युइन पर्सन बात करो, बात करने में कॉन्फिडेंस लाओ, ठीक है। मर्द का जो स्वभाव होता है ना, कॉन्फिडेंस, मर्द नाम सुनते ही दिमाग में एक शक्तिशाली पुरुष का इमेज तैयार होता है लड़कियों के मन में। तो वैसा बनो, शक्तिशाली बनो, जिसको किसी भी चीज़ में शर्माना या घबराना नहीं पड़ता है लड़कियों की तरह। तो ये गई दोस्तों दूसरी आदत। तीन नंबर आदत को बताने से पहले मैं बताना चाहती हूँ, इसी टाइप की वीडियोस इस चैनल में रेगुलरली अपलोड होता रहता है, तो अगर आपको सारी देखनी है तो अब भी सब्सक्राइब कर लो, ये बिल्कुल फ्री है और इससे आपको मेरी हर वीडियो मिल जाएगी वक्त पर, मतलब जब भी मैं अपलोड करूँगी आपको मिल जाएगा। तो वो घंटी भी दबा देना, ठीक है। तो दोस्तों तीन नंबर आदत जान लेते हैं जल्दी से जल्दी। तीन नंबर आदत है दोस्तों टाइम वेस्ट करने वाला आदत। अब टाइम वेस्ट करने वाले आदत के साथ भला लड़कियों का क्या कनेक्शन है? तो दोस्तों बहुत गहरा कनेक्शन है। टाइम वेस्ट मतलब क्या, आप टाइम की वैल्यू नहीं करते हो, मतलब आप टाइम का चीज़ टाइम पे नहीं करते हो, इसी को कहते हैं टाइम का वैल्यू नहीं करना। मतलब क्या, टाइम चला जा रहा है, आप अपने काम को नहीं कर रहे हो, आप फालतू का काम कर रहे हो। मतलब आप फ़ोन में बैठ के गेम खेल रहे हो या फिर आप लड़की के साथ चैटिंग करते जा रहे हो तो करते जा रहे हो, घंटे पे घंटे, मतलब दो घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे आप कंटिन्यूअसली करते जा रहे हो। इसका मतलब क्या है, आपके पास बहुत ढेर सारा टाइम है और उस टाइम का आपका कोई भी वैल्यू नहीं है, आपको कोई जल्दी नहीं है कि आपको अपना काम निपटाना है। तो इससे क्या होता है, लड़कियों के दिमाग में एक मैसेज जाता है कि ये लड़का तो ऐसा ही है, टाइम वेस्ट करने वाला, मतलब इसका फ्यूचर तो गया। अगर आप अपने कामों पे फोकस नहीं करोगे, आप अपने कैरियर को लेके नहीं चिंतित रहोगे, तो आप कैसे सक्सेसफुल बनोगे। तो लड़कियां बहुत ही इजीली इसको भांप लेता है कि ये लड़का कैसा है। जो भी लड़का अपना जो काम है, अपना जो पैशन है, उस पर ज़्यादा फोकस करते हैं, लड़कियां हमेशा उन लड़कों का रिस्पेक्ट करती है, उन लड़कों को पसंद करती है। तो हमेशा अपना जो करियर है ना, अपना जो फ्यूचर है, उस पर आप ज़्यादा फोकस करो। अपनी जो काम है ना, पढ़ाई आपकी काम है, कोई जॉब है, कोई बिजनेस है, उसको आप ज़्यादा फोकस करो। उसमें जितना आप ज़्यादा फोकस रखोगे ना, तो वो लड़की जिसके पीछे आप पड़े हो या फिर जिसको आप अपने पास रोक के रखना चाहते हो, वो अपने आप आपके पास रोक के रहेगी और आपको साथों साथ रेस्पेक्ट भी करेगी। तो दोस्तों ऐसे साइकोलॉजिकल फैक्ट्स आप अगर जानना चाहते हो और आपकी लाइफ में कोई ऐसी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है जिसका सॉल्यूशन आपको नहीं मिल रहा, तो आप मुझे कॉल मी फोर से कॉल कर सकते हो। और ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।